नमस्कार, STV news online में आपका स्वागत। सबसे पहले नजर डालेंगे आज की सुर्खियों पर। दफन किए शव को निकाला बाहर, जिंदा करने के लिए फूंके tantra mantra, अंधविश्वास की है पराकाष्ठा। सरिस्का बाघिन ST5 का नहीं लगा सुराग, वन प्रशासन जुटा खोज में, एक माह से नहीं मिले pagmark. Bundi में आगजनी घटना से गरमाया माहौल, पुलिस ने किया लाठीचार्ज, एक दर्जन को लिया हिरासत में। और रूस के शॉपिंग मॉल में लगी भीषण आग, 11 बच्चों सहित 53 की हुई मौत। देश ने विज्ञान के क्षेत्र में भले ही बड़ी प्रगति कर ली हो, लेकिन आज भी लोगों में भारी अंधविश्वास देखा जाता है। ऐसा ही एक मामला dholpur में नजर आया, जहां एक tantrik ने अपने ही 10 माह पहले मरे बेटे के शव को दफन करने के बाद इसलिए दोबारा निकाल लिया कि 7 दिन की पूजा पाठ के बाद वह उसे जिंदा कर लेगा। इस दौरान dholpur के बबेलपुर लोहारी में हजारों लोगों के सामने tantrik रामदयाल ने दफन किए बच्चे का शव बाहर निकाल लिया। जानकारी के अनुसार करीब 30 वर्षीय रामदयाल कुशवाहा पुत्र उत्तम सिंह निवासी बबेलपुर लोहारी dholpur के 10 माह के इकलौते बेटे की करीब 10 माह पहले मौत हो गई थी। ग्रामीण बताते हैं कि मौत का कारण रामदयाल भूत प्रेत का साया मानता था। मृतक बच्चे को गांव के पास ही खेत में गड्ढा खोदकर दफना दिया गया था। ग्रामीणों ने बताया कि रामदयाल भैरव बाबा और माता का पुजारी है। उसने गांव में पूजा अर्चना करने का अपना स्थान भी बना रखा है, जहां वह प्रतिदिन पूजा पाठ किया करता है। रविवार सुबह रामदयाल ने परिजनों को बताया कि रात को उसे भैरव बाबा और माता का सपना आया, जिसमें उन्होंने कहा कि तेरा बेटा अभी जिंदा है, उसे खोद कर निकाल लो। रामदयाल ने सुबह ग्रामीणों को इकट्ठा कर सपने की बात बताते हुए दफन किए शव को बाहर निकाल लिया। इस दौरान आसपास के गांव के करीब हजारों की संख्या में तमाशबीन भी इकट्ठा हो गए। तय समय के मुताबिक 10:30 बजे गड्ढे को खोदकर बालक को बाहर निकाल लिया गया और काले कपड़े में लपेटकर उसे भैरव बाबा के स्थान पर ले जाया गया, जहां बच्चे को कपड़े में ही नीम के पत्तों से ढक दिया।
और धूप बत्ती अगरबत्ती लगाकर tantrik विद्या शुरू कर दी गई। सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में भजन कीर्तन शुरू करवा दिए गए। तांत्रिकों ने ग्रामीणों से 7 दिन में बच्चे के जिंदा होने का दावा किया। यहाँ रोचक बात यह है कि जिस स्थान पर अंधविश्वास का यह ड्रामा करीब 1500 लोगों की मौजूदगी में कई घंटे चला, वह स्थान dholpur राजखेड़ा रोड पर जाटोली तिराहे पर स्थित सदर थाने की पुलिस चौकी से मुश्किल से 200 मीटर की दूरी पर है, लेकिन कोई भी पुलिसकर्मी मौके पर नहीं पहुंचा। ग्रामीणों ने बताया कि tantrik रामदयाल की 4 बेटियां हैं, उनके बाद एक बेटा पैदा हुआ था जिसकी 10 माह पूर्व मृत्यु हो गई थी। बेटे की मौत का रामदयाल को काफी सदमा था और तभी से वह गमजदा सा रहने लगा। उसने अपने बेटे को जिंदा करने के लिए 2 अन्य तांत्रिकों की भी मदद ली, लेकिन उसे नहीं पता कि यह सब अंधविश्वास है, उसका बेटा कभी वापस नहीं लौटेगा।
10 महीने पहले बच्चा खत्म हो गया।
किसका?
हाँ, भगत जी का।
ठीक है।
भगत जी का बच्चा खत्म होने के बाद में फिर उनको सपना हुआ और सपना हुआ कि बच्चा तुम्हारा जीवित निकलेगा।
ठीक है। हम्म।
आज कितनी तारीख है?
आज 26 है।
आज 26 तारीख के दिन, नौमी के दिन तो वो जो है उन्होंने निकाल लिया है और यहाँ भजन कीर्तन 7 दिन होने के बाद में खड़ा हो जाएगा।
10 महीने पहले कहते उस भगत जी के बच्चे की मौत हो गई थी, उन्होंने उसे दफना दिया था।
हम्म। हम्म।
उसके बाद में माता जी ने और कहते भैरव बाबा ने स्वप्न दिया कि आपका बच्चा जीवित है, उसको कहते नौ दुर्गाओं में कहते जीवित निकालना है, नौ दुर्गाओं में दसवीं को सुबह 11 बजे 10:45 बजे के आसपास निकालने की संकेत दिया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज उन्होंने निकाल लिया है।
हम्म।
उनको अब कहते नीम के लहरों में कहते दबा के रखा है।
हम्म।
बहुत सारी भीड़ भाड़ होने के बावजूद उन्होंने किसी को बच्चा नहीं दिखाया है।
हम्म।
उसके बाद में बोलते हैं कि 7वें दिन कहते बच्चे को दिखाया जाएगा। और उसके बाद में कहते भैरव बाबा ने भी मना कर रखा है कि कहते इसको हवा में नहीं निकालने की अनुमति नहीं है।
हम्म।
sariska बाघ परियोजना में st5 बाघिन के लापता हुए लगभग 1 महीना बीत चुका है, लेकिन अब तक उसका कोई सुराग नहीं लग पाया। st5 को ढूंढने के लिए वन प्रशासन की पूरी टीम सर्च अभियान में जुटी है, लेकिन अभी तक बाघिन के नाम मिलने से वन प्रशासन के हाथ पांव फूले हुए हैं, क्योंकि पिछले दिनों st11 बाघ की मौत से कई तरह के सवाल भी खड़े हो गए हैं। इससे लगता है कि कहीं बाघिन st5 का भी वही हश्र तो नहीं हुआ जो st11 के साथ हुआ। sariska में 24 फरवरी से लापता बाघिन st5 को लेकर भले ही वन प्रशासन बाघिन के किसी नाले या गहरी गुफा में चले जाने की बात करता हो, लेकिन ये सब बातें बेमानी सी लगती हैं, क्योंकि बाघ या बाघिन किसी भी क्षेत्र में जाते हैं तो उसके pagmark भी मिलते हैं। साथ ही अगर कोई शिकार भी बाघ करता है तो उससे भी पता लग जाता है कि tiger किस तरफ है। साथ ही रेडियो कॉलर से भी tiger की पूरी लोकेशन रहती है। लेकिन लापता बाघिन का एक माह बाद भी कोई सुराग न लग पाना कई तरह के संशय पैदा करता है कि कहीं बाघिन की हत्या तो नहीं कर दी गई।
एक दिन रात एक कर रखा है होमगार्ड ने ST5 को हेरने में। आज देखो भाटा से इधर को छंडी एक पार्टी, इधर बॉर्डर साइड में एक पार्टी इधर से भौमिया जी फरुआ अंदर गई है, खड़क कनाड़ा में वनपाल जी गए, इधर से बालट नाका वाली टीम लेके, वो उधर कोई उमरी उतरेगी, कोई इधर को रोटगाड़ा साइड में, चारों तरफ विशेष ST5 को हेरने में लगे हुए।
गौरतलब है कि पिछले दिनों ग्रामीणों द्वारा अपने खेतों की रखवाली करने के लिए की गई बाड़ेबंदी के फंदे में फंसने से tiger st11 की मौत हो गई थी। हालांकि वन विभाग ने खेत मालिक घनश्याम प्रजापत को हिरासत में लेकर पूछताछ भी की, लेकिन कोई ठोस परिणाम नहीं मिल पाए और बाघ st11 की हत्या नियोजित पूर्वक की गई थी, लेकिन कोई ठोस परिणाम नहीं मिल पाए कि बाघ st11 की हत्या नियोजित पूर्वक की गई थी। अब भले ही वन कर्मी लकीर पीटते नजर आ रहे हों, लेकिन अगर इसी तरीके से मॉनिटरिंग बाघों की सुरक्षा को लेकर की जाती रही तो फिर एक बार 2004 वाली स्थितियां सामने आ सकती हैं, जब sariska वन क्षेत्र में शिकारियों ने बाघों का सफाया कर दिया था। उधर सोमवार को अकबरपुर रेंज के सिलीबेरी जंगल में वन कर्मचारियों और अधिकारियों सहित उड़न दस्ता और फ्लाइंग के कर्मचारी एकत्रित होकर बाघिन st5 का पता लगाने के लिए जंगल में छानबीन करते रहे। इस सर्च अभियान में अकबरपुर रेंज और अजबगढ़ रेंज के कर्मचारी साथ मिलकर st5 बाघिन को ढूंढते हुए नजर आए। रामनवमी की शोभा यात्रा पर रविवार रात पत्थर फेंकने के विरोध में सोमवार को बूंदी में बवाल हो गया। हिंदू संगठनों के कार्यकर्ताओं ने बाजार बंद करा दिए। वे आरोपितों की गिरफ्तारी की मांग पर अड़े हुए हैं। इस मांग को लेकर बूंदी के चौगान दरवाजे पर बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा हो गए। शहर में कुछ जगहों पर टायर जलाकर भी विरोध प्रदर्शन किया गया। मामला रामनवमी के दौरान निकाली जा रही शोभा यात्रा में कुछ असामाजिक तत्वों ने अराजकता फैलाने का प्रयास किया। बताया जाता है कि शोभा यात्रा पर अज्ञात लोगों द्वारा पत्थर फेंके जाने से तनाव बढ़ गया। इस पर शोभा यात्रा में शामिल लोगों ने जमकर विरोध किया और अपराधियों की गिरफ्तारी की मांग की। इसे लेकर विरोध कर रहे लोगों ने लंका गेट चौराहा और सूर्यमल मिश्रण चौराहे पर टायर जलाकर रास्ता जाम कर दिया, जिससे जाम की स्थिति बन गई और भारी भीड़ जमा हो गई। पुलिस ने विरोध प्रदर्शन कर रहे कुछ लोगों को हिरासत में भी लिया। इधर बाजार बंद होने से बूंदी में खरीदारी करने आए लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। गौरतलब है कि रविवार रात को बूंदी में रामनवमी के शोभा यात्रा निकाली गई थी। शोभा यात्रा के मीरा गेट सर्किल पर पहुंचने पर कुछ लोगों ने पत्थर फेंके थे। इससे माहौल गर्मा गया था। पुलिस और प्रशासन के आला अधिकारी लोगों के साथ समझाइश में जुटे रहे। शहर में विरोध प्रदर्शन कर रहे लोगों को हिरासत में लेने से लोगों ने सोमवार दोपहर को कोतवाली थाने के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। पुलिस को प्रदर्शनकारियों को खदेड़ने के लिए लाठियां भी चलानी पड़ी। पुलिस ने कुछ लोगों को हिरासत में भी ले रखा है।
दक्षिणी मध्य रूसी शहर केमरोवो शहर में एक शॉपिंग मॉल में भीषण आग लगने से 11 बच्चों सहित कम से कम 53 लोगों की मौत हो गई है, जबकि 16 अन्य लापता होने की भी खबर है। समाचार एजेंसी के अनुसार चेरी मॉल की 4 मंजिला इमारत की ऊपरी मंजिल पर रविवार दोपहर को आग लग गई। इस इमारत के करीब 1500 वर्ग मीटर से अधिक के हिस्से में आग इतनी फैल चुकी थी कि लोगों का निकलना मुश्किल हो गया। हालांकि आग के कारणों की पुष्टि नहीं हो पाई है। संभवतः शॉर्ट सर्किट से आग लगना बताया जा रहा है। khairthal में vyapari की लूट के इरादे से गोली मारकर की गई हत्या के आरोपियों को पुलिस 15 दिन बाद भी गिरफ्तार नहीं कर पाई है। इस मामले में अभी तक व्यापारियों और आम जन का क्षेत्र में बढ़ते अपराधों पर पुलिस के खिलाफ आक्रोश नजर आ रहा है। अब महिलाएं भी थाने पर प्रदर्शन करने पहुंची और मृतक mukesh के हत्यारों को गिरफ्तार करने की मांग की। 10 मार्च को करीब शाम 8 बजे vyapari mukesh अग्रवाल दुकान से घर की तरफ निकला था। इसी दौरान दो नकाबपोश बदमाशों ने mukesh से रुपयों से भरा बैग छीनने का प्रयास किया। mukesh के विरोध करने पर बदमाशों ने mukesh पर गोली चला दी, जिसके चलते mukesh की मौत हो गई। इस घटना के विरोध में पुलिस को व्यापारियों के आक्रोश का सामना करना पड़ा। वहीं आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर 3 दिन बाजार भी बंद रखे गए, लेकिन आज घटना के 15 दिनों बाद भी पुलिस के हाथ खाली है। हालांकि पुलिस ने अपराधियों के सीसीटीवी फुटेज भी जारी किए, लेकिन उससे भी कोई विशेष सफलता हासिल नहीं हो पाई। हालांकि पुलिस ने अभी कुछ संदिग्धों को हिरासत में ले रखा है, जिनसे पूछताछ की जा रही है। लेकिन परिवारजन आज व्यथित हैं कि mukesh की हत्या के आरोपी अभी भी गिरफ्तार नहीं हो पाए। सोमवार को मृतक mukesh की मां के साथ अनेकों महिलाएं khairthal थाना पहुंची और हत्या के आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग की और पुलिस प्रशासन के खिलाफ वहां महिलाओं ने जमकर प्रदर्शन भी किया।
इंसाफ के लिए आए और माँ हूँ मैं उसकी, उसके पापा भी रो रहे हैं, मैं भी रो रही हूँ। दिन की हमारी रोटी गई, रात की हमारी नींद गई। मैं इतनी सोती थी, मेरे को नींद नहीं आती बिल्कुल भी। छोटे छोटे बच्चे हैं मेरे, 9 साल की बच्ची नहीं है छोटी वाली, जो उसको पापा का याद करती है। उसकी बेटी है एक 10वीं माई है। फिर क्या करें हम?
नहीं मिल रहा बिल्कुल भी। पुलिस क्या कर रही है? हम न्याय चाहते हैं, हमारे बच्चों को जल्दी से न्याय मिले।
अब क्या बोल रहे हैं ये पुलिस वाले?
पुलिस वाले कह रहे हैं 2 दिन का टाइम और दे रहे हमको, उसके बाद दोबारा देखते हैं क्या करते हैं ये लोग। हमको और कुछ नहीं चाहिए, हमारे बच्चों को न्याय चाहिए, कुछ नहीं चाहिए हमको।
jhunjhunu जिले के सिंघाना कस्बे में गाड़ा खेड़ा टोल बूथ पर शनिवार रात हुई लूट का पुलिस को अभी तक कोई सुराग नहीं लग पाया है। लूट की यह वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई थी, जिससे इसमें साफ नजर आ रहा है कि कुछ बदमाश नकाबपोश हाथों में पिस्टल लिए tollnaka पर बेखौफ लूट को अंजाम दे रहे हैं। पुलिस फुटेज के आधार पर आरोपियों की तलाश में जुटी है।
गाड़ाखेड़ा tollnaka पर नकाबपोश बदमाशों द्वारा हथियारों की नोक पर 40,000 रुपए लूट लिए गए। बताया जा रहा है कि इस घटना में 3 लोग शामिल थे, जिन्होंने हाथों में लोहे की रॉड और पिस्टल ले रखी थी। उन्होंने टोल कर्मियों को धमकाकर 40,000 रुपए की रकम छीन ली। यह सारी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और jhunjhunu, चूरू एवं समीपवर्ती हरियाणा बॉर्डर पर नाकेबंदी कराई गई, लेकिन लुटेरों का पता नहीं चल पाया।
के करीब 12 बजे के लगभग 3-4 हथियारबंद बदमाश नकाबपोश थे जो आए, एकदम से हमारे बूथ में घुस गए। हमारे ऑपरेटर बैठे थे, अचानक उन पे कनपट्टी पे पिस्तौल लगा दिया और हमारा जो भी जहाँ कैश रखा था वो पूरा कैश निकाल लिया और वहाँ से लगभग कैश हमारा 40-50 के बीच में कैश था, बाकी काउंटिंग कर रहे हैं और कैश लेके फरार हो गए। सभी हथियारबंद लुटेरे थे।
बताया जा रहा है कि टोल बूथ भाजपा के विधायक शुभकरण चौधरी का है। वे Chetak SPC tollways private limited के 4 डायरेक्टर्स में से एक हैं। गेंद से छेड़खानी को लेकर विवादों में घिरे ऑस्ट्रेलिया के कप्तान स्टीवन स्मिथ ने इंडियन प्रीमियर लीग की टीम राजस्थान रॉयल्स की कप्तानी से हटने का फैसला किया है। स्मिथ के इस फैसले के बाद फ्रेंचाइजी ने अजिंक्य रहाणे को टीम का कप्तान बनाया है। फ्रेंचाइजी ने सोमवार को एक बयान जारी कर इस बात की जानकारी दी। फ्रेंचाइजी द्वारा जारी किए गए बयान में टीम के head of cricket Zubin Bharucha ने कहा कि हम स्मिथ से लगातार संपर्क में हैं। स्मिथ का मानना है कि मौजूदा परिस्थिति में राजस्थान रॉयल्स के लिए सही यही होगा कि वह कप्तानी छोड़ दे, ताकि टीम बिना किसी परेशानी के आईपीएल की तैयारी शुरू कर सके। उन्होंने बीसीसीआई के अधिकारियों और अपने प्रशंसकों का उनका समर्थन करने के लिए शुक्रिया अदा भी किया। रहाणे को कप्तान बनाए जाने पर जुबिन ने कहा कि रहाणे काफी लंबे समय से टीम का हिस्सा रहे हैं और वो टीम को काफी अच्छे से जानते हैं। हमें इस बात में कोई संदेह नहीं कि वह टीम के लिए अच्छे कप्तान साबित होंगे। गौरतलब है कि स्मिथ और उनकी टीम तब विवादों में आ गई थी जब दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ केप टाउन में खेले गए तीसरे टेस्ट मैच में कैमरून बैनक्रॉफ्ट को गेंद से छेड़छाड़ करते हुए पकड़ा गया था और बाद में बैनक्रॉफ्ट तथा स्मिथ दोनों ने इस बात को कबूला भी था कि गेंद से छेड़छाड़ टीम की योजना थी। इसके बाद cricket ऑस्ट्रेलिया ने स्मिथ को कप्तानी और उप कप्तान डेविड वार्नर को तीसरे दिन टेस्ट के बाकी बचे 2 दिन के लिए पदों से हटा दिया था। अंतर्राष्ट्रीय cricket परिषद ने भी स्मिथ पर एक मैच का प्रतिबंध और पूरे मैच की फीस का जुर्माना लगाया, तो वहीं बैनक्रॉफ्ट पर मैच फीस का 75% जुर्माना लगाया गया। चलते चलते एक बार फिर नजर हेडलाइंस पर।
दफन किए शव को निकाला बाहर, जिंदा करने के लिए फूंके tantra mantra, अंधविश्वास की है पराकाष्ठा। sariska बाघिन ST5 का नहीं लगा सुराग, वन प्रशासन जुटा खोज में, एक माह से नहीं मिले pagmark. बूंदी में आगजनी घटना से गरमाया माहौल, पुलिस ने किया लाठीचार्ज, एक दर्जन को लिया हिरासत में। और रूस के शॉपिंग मॉल में लगी भीषण आग, 11 बच्चों सहित 53 की हुई मौत। स्पार्कल प्राइम इंडिया न्यूज में आज इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।